है यह नीट और जेटेवली एस्पिरेंट आप लोगों के लिए केमेस्टी का एक बहुत इंपोर्टन क्यों देखिए भई फॉर ए रियक्शन यह रियक्शन दे रखी आप लोगों को इडिज गिवन दैट यह दे रखा है लोग दिस दिस एंड दिस आपको बताना है यह आप लोगों से पूछ लेते हैं वही ए बाई बी की वैल्लू क्या होगी ऐसे दे दे एक ही बात है गाइस नीट और जे डवली एक्जाम में ऐसे ही क्यूसन पुछे जाने के पूरे पूरे चांस है यह अगें एक बहुत ही स्टेंड क्यूसन है जो आप लोगों को अटें ठीक है एक बाद ट्राई जूर करना अब आजाएंगे भी रही सबसे पहले यह क्यूसन आप लोगों का कैमिकल काइनेटिक से हैं जिसमें एक रियक्षन नहीं रखी है ठीक है फिर यहां रेट ओफ रियक्षन बता रखी है यहां से हिंट मिलता है हमें कि यह रेक्षन कैमि सब्सक्राइब को बत आफ रहे हैं मैं बहूत ही असान धुक्राई टैक्स में सिंपल तुम्हे क्या आता है क्इमिल का रेक्षो निकले ऐती है जिसको नहीं आती लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है एक ही वीडियो में आपकी केमिल करेंटिक्स कंप्रीट हो जाएगी अराम से वीडियो देखिए ठीक है पहले वीडियो को देख लेना फिर यह क्यों सेंट्रम करना बहुत असान हो जाएगा अब आजाओ सीख लो भी अगर के लिए दिख रहे हैं तो सिंपल माइनस का निसान पहले लगाओ फिर क्या होती रेक्शन चेंज इन कंसेंट्रेशन ओफ ए डियक्टेंट वाई में टाइम टेंज इन टाइम ठीक है साथ में डिवाइड करेंगे जो आगे स्टोच्योमेट्रिक कोफिशन होता है क्या अब इन कंसेंट्रेशन ओफ ए बाई में टाइम अब रेट और रेक्शन को हम लिखेंगे अभी इंटरम ओप्रोड़क्ट रेक्टेंट की टरम में हम इसा के माइनस लगाएंगे आप चेंज इन कंसेंट्रेशन बाइचेंज इन टाइम डिवाइडिंग विड्स टिस्ट्योमे एक रेक्शन में लगाता डिक्रीज होता है तो इन इसलिए करते हैं कि रियक्टिने केस में माइनस मजाते हैं अब क्या बढ़ी प्रोड की टाम में लिखो क्या चेंज इन कंसेंटेशन हो भी भाई में चेंज इन टाइम दिवाइड कीजे किस से स्टोचिमेटिक उप्षन कितना है भी इन्टुम में भी अब गोर जो देखो क्या यहां जहां लोग अपलाई कर रका यह कानी है पर अंदर है DA by DT यहां है DB by DT यह तो आ गया DB by DT आ गया मेरे पास और DA by DT भी आ गया यह A और B दिक्त कर रहे हैं वही यही से सरवाद कर लो इन A और B को तो सुन करना क्या करें और भी को एक सान लिया और हमें चाहिए भी क्या ए रैशियो भी चाहिए तो हम क्या करूं या इस वाले एक को इस तरफ कर दो दो ब्राबर तो है यह जोगा माइनस ओव डी ए बाई डी टी जल्दी से बताओ इस तरफ जाएगा तो ए बाई बी इन्टु में या डी बी बाई डी टी अब आप लोगों को क्या करना है लोग अपलाई करना है करदो दो दुराब अपलाई ओन प्लाई लोग बोट साइड लोग यह लगाया लोग जिसका बेस क्या ले लिए आमने टेंग इस तरफ भी लोग बेस्टन है M into main किसके आपर होता है लोग M plus लोग N simple अब बे derived के इस्तमाल की आपको पता होना कि इस बात कभी नेच्रल लोग आप लोग जिसका बेश क्या होते है इसकी वेयलव में ड़ैट पता नहीं कुछ है इसलिए आप भई बेस इंगा इस्तमाल कर लेते हैं यह किसके आपर होता है बस जेस्ट आपके नोलिज के लिए प्लस हो जाए क्या लोग डी बी बाई डी अब इन्हों ने पहले से आपको एक संदेय रखे थी और करके देखो क्या यह वाली का नी यह लेट इन साइट है भी क्या लोग डी बीडिट यहां है यह वाली अब जो बच गी आप पलस में दिस यह किसके इकलेंड हो जाएगा द इस यही काने थी लो ईसने में यह भी बरभाबर है किसके इसके वही से记y़कूल टुवर्ट लोग बस है यह वाली वह लोग इस तरफ क्या है क्या है एंटि लोग क्यों निकालना है एंटि लोगत हैं से जीलोग 6020 अब मेरी बात गोर से सुनों क्या यही वैलू होएगी किसके आपकी A by B लोग इस्तर हो गया कितना हो गया एंटी लोग 0.6020 एंटी लोकाशन कलते हैं देखिएगा लोग बेस टैन 2 की वैलू कितनी होती है 0.3010 लोग बेस टैन 4 की वैलू किती होती भी डबल करतो 0.6020 लोग बेस टैन 5 की वैलू किती होती है बई 0.6990 लोग 3 की वैलू 0.4770.48 ले सकते हैं यह आपकी लोग की वैलू होगी यह अब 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 किस में बन गया लोग की ट्रम में बन गया बोलो है कि देख लो भी क्या दे रख आपको लोग बेस टैन अगर यह इस तरफ चला जाए तो एंटी लोग हो जाएगा एंटी लोग 0.6020 की वैलू क्या बन जाएगी 4 सिंपल कैसे ल करेंगे 4 किसके अब आ जाएगा एंटी लो क्या 0.6020 क्या यही है क्या आपका यहीं पुचो है यही निकाल ला किस यह एगा लोग को देखे हम डर गय थे नैं तो आपको लोग को देखे डरना रहे नहीं लोगों को देखे डर रहे है कि कह सिंपल सा अपने नोलेज का प्रोपर इस्थमार शयम बनाते हुए किस्वन को टैम्ट करते हुए अब यह कुर बात ध्यान दीजिए यह आपकी रेट ओफ रियक्षिन का किस्वन अगर आपको ऐसे लोग की ट्रम में पूछे और पहले से आपको प्रकार से अगर आपने अग्या वाला यह बाग में पिछे वाले का स्टोच एंड यह प्रूडट का स्टोच एंड बाइब की वैल्यू है जो आ रहे है पूर अच्छा बैए लोग यहां पर क्या था है एंटी लोग 1 यानि कि किस लोग की वैल्यू 1 होती है लोग बेस्ट एंड 10 की सिंपल लोग यहां पर ले लेता वट भई 0.6990 यहां देता क्या 0.6990 अब आप यह आप खुद कमेंट करेंगे कि अगर यहां पर 0.6990 होता तो A by B का रेशियो क्या होता यह आप लोग कमेंट करेंगे आपको केमिकल कानेटिक्स का यह रेट ओफ रियक्शन को लेके लोग की अप्लिकेशन के साथ नुमेरिकल समझ में आ रहे हैं यह हमारी नीट और जी डबली को लेके तीसरी वीडियो है ठीक है इसमें हमने क्यूशन नंबर 3 कर लिया है पहले दो बहुत ही स्टेंडर क्यूशन हमने टेंप कर लिया है क्यूशन नंबर 1 और क्यूशन नंबर 2 ठीक है और गाईज ऐसे ही क्यूशन आप लोगों के नीट और जी डबली एक्जाम में पुछे जाएंगे और पुछे जा सकते हैं और आपके कोचिंग में भी या जहां भी आप स्टेडी कर रहे हैं और यह बहुती स्टेंडर क्यूशन है जो मैं आप लोगों को अटेंप कर लेगा आपका लेवल अपने आप नुमेरिकल्स की तरफ बढ़ता जाएगा तो अच्छे से क्यूशन इन क्यूशन की अच्छे से पढ़िए